नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rpsc With Naveen Saini में स्वागत है। विद्यार्थियों, आज एक लेटेस्ट न्यूज़ है रीट को लेकर, उसके बारे में हम देखते हैं कि ये क्या है क्या नहीं है। जो प्रेस नोट जारी हुआ है उस प्रेस नोट को पढ़ते हैं। देखिए, ये रीट के संदर्भ में है। जो रीट है अभी रद्द हो गई थी लेवल टू के लिए तो, और लेवल वन है वो आपके प्रक्रियाधीन है, ठीक है। अब जो रीट होगी वो केवल रीट के एग्ज़ाम के आधार पर चयन प्रक्रिया नहीं होगी, चयन उसके आधार पर नहीं लिया जाएगा, ठीक है। अब दो एग्ज़ाम होंगे, पहला एग्ज़ाम होगा वो सिर्फ पात्रता परीक्षा होगा और दूसरा होगा वो मेन एग्ज़ाम होगा। जो पात्रता परीक्षा को क्वालिफाई करेगा वो मेन एग्ज़ाम में बैठेगा और इसी मेन एग्ज़ाम के आधार पर क्या बनेगी, मेरिट बनेगी, ठीक है। तो इसके बारे में है, ये 23 और 24 जुलाई को किया जाना प्रस्तावित हुआ है, तो इसके बारे में हम बात करते हैं। देखिए, शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ने बताया कि आज माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी ने बजट भाषण में रीट परीक्षा जुलाई 2022 में कराए जाने की घोषणा की थी, ठीक है। तो उसी क्रम में रीट परीक्षा जो कि केवल पात्रता परीक्षा होगी, इस पर गौर करना कि ये परीक्षा केवल और केवल क्या होगी, पात्रता परीक्षा होगी, अर्थात इस परीक्षा के अंकों के आधार पर विद्यार्थी का चयन नहीं किया जाएगा, जो भी कैंडिडेट होगा उसका चयन नहीं होगा, ठीक है। होगी 23 और 24 जुलाई केवल पात्रता परीक्षा होगी। 23 और 24 जुलाई 2022 को, 23 और 24 जुलाई 2022 को माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा आयोजित कराई जाएगी। अर्थात जो एजेंसी रहेगी एग्जाम करवाने वाला, एग्जाम कौन करवाएगा, एग्जाम करवाएगा आपके, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, ये थोड़ा डिलीट हो गया था, एक सेकेंड, थोड़ा सा धैर्य बना के रखो। तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा ये आयोजित करवाई जाएगी, ठीक है। अध्यापक लेवल वन व लेवल टू के लिए कुल बासठ हजार पदों पर यह भर्ती की जानी है, ठीक है, जिसमें से लेवल वन के पंद्रह हजार पाँच सौ पद होंगे। पंद्रह हजार पाँच सौ पद किसके होंगे, लेवल वन के। बाकी से सारे के सारे पद किसके हैं, लेवल टू के। डॉक्टर कल्ला ने बताया कि अध्यापक लेवल वन के पंद्रह हजार तथा लेवल टू के इकतीस हजार पाँच सौ अर्थात कुल छियालीस हजार पाँच सौ नए पदों के लिए उक्त भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। ये तो नए पद हैं, और जो अभी लेवल टू रद्द हो गई थी वो पद और ऐड होके फिर इन छियालीस हजार पाँच सौ में लेवल टू जो रद्द हुई उसके पद ऐड होकर ये कितने बनते हैं, बासठ हजार। लेवल टू की रद्द की हुई रीट परीक्षा के अभ्यर्थियों से पुनः आवेदन शुल्क नहीं लिया जाएगा। तो मतलब जो फॉर्म फीस थी आपकी, जो जिन्होंने पहले अप्लाई किया था, ये पिछले वाली रीट दी है, उनकी फॉर्म फीस नहीं लगेगी लेवल टू वालों की, ठीक है। और रीट परीक्षा में न्यूनतम प्राप्तांक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों की पुनः प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी, मतलब इसके बाद में एक और एग्जाम होगा, ठीक है। और उक्त प्रतियोगी परीक्षा मतलब जो मेन एग्जाम होगा रीट के बाद, उसके अंकों के आधार पर सफल अभ्यर्थियों का क्या किया जाएगा, चयन किया जाएगा। तो ये स्थिति स्पष्ट की है डॉक्टर बी डी कल्ला ने, जो कि हमारे शिक्षा मंत्री हैं। तो ये बात है तो 23 और 24 जुलाई को रीट किया जाना फाइनल हुआ है अभी। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये लेटेस्ट न्यूज़ थी, तो मैंने सोचा कि एक बार आपको इससे अवगत करवा दिया जाए। देखिए, अभी अपने सेकंड ग्रेड की जो तैयारी है वो कंटिन्यू चल रही है अपने इस चैनल पर। यदि आप सेकंड ग्रेड की तैयारी को लेकर सीरियस कैंडिडेट हैं तो इस चैनल को जो ज़रूर से ज़रूर लाइक करना है, आपको इसको सब्सक्राइब भी करना है ज़रूर से ज़रूर, ताकि आप नियमित रूप से जुड़े रहें। साथ ही साथ जो क्वेश्चन को लेकर हमारे यहाँ पर पोल भी चलती है कम्युनिटी टैब में, उसमें भी आप भाग लें और अपने नॉलेज को इम्प्रूव करें। इसके अलावा आप सेकंड ग्रेड के पिछले सालों के पेपर यदि खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, वहाँ से आप पेपर को खरीद सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे जो रोज़ जो हम चीज़ पढ़ाते हैं उससे जुड़ी हुई पीडीएफ फ्री में प्राप्त करना चाहते हैं और हमारे लिंक वगैरह जितना भी चैनल से कनेक्ट रहना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे टेलीग्राम चैनल भी बनाया हुआ है और जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इसके अलावा हम बहुत जल्द जो रीट है तो रीट को लेकर क्लासें भी बहुत ही जल्द प्रारंभ करने वाले हैं। यदि आप रीट की तैयारी को लेकर भी एक सीरियस कैंडिडेट हैं तो आपको चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना चाहिए। ठीक है विद्यार्थियों, तो बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।